आप सभी का Atul_Art_Academy पर बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम लोग swami vivekananda युवा काल में जो उनका चित्र था उसे ब्लैक पेन और पेंसिल के सहयोग से sketch बनाएंगे। और चलिए उनके बारे में, उनका जीवन परिचय क्या है, उनका परिचय जानते हैं। swami vivekananda का जन्म 12 जनवरी सन 1863 यानी 1863 को हुआ। उनके घर का नाम नरेंद्र दत्त था। उनके पिता विश्वनाथ दत्त पाश्चात्य सभ्यता में विश्वास रखते थे। वे अपने पुत्र नरेंद्र को भी अंग्रेजी पढ़ाकर पाश्चात्य सभ्यता के ढंग पर ही चलाना चाहते थे। नरेंद्र की बुद्धि बचपन से बड़ी तीव्र थी और परमात्मा को पाने की लालसा भी प्रबल थी। इस हेतु वे पहले ब्रह्म समाज में गए, किंतु वहां उनके चित्त को संतोष नहीं हुआ। सन 1884, 1884 में विश्वनाथ दत्त की मृत्यु हो गई और घर का भार नरेंद्र पर पड़ा। घर की दशा बहुत खराब थी। कुशल यही था कि नरेंद्र का विवाह नहीं हुआ था। अत्यंत गरीबी में भी नरेंद्र बड़े अतिथि सेवी थे। स्वयं भूखे रहकर अतिथि को भोजन कराते, स्वयं बाहर वर्षा में रात भर भींगते ठिठुरते पड़े रहते और अतिथि को अपने बिस्तर पर सुला देते। ramakrishna परमहंस की प्रशंसा सुनकर नरेंद्र उनके पास पहले तो तर्क करने के विचार से गए थे, किंतु परमहंस जी ने देखते ही पहचान लिया कि ये तो वही है जिसका उन्होंने कई दिनों से इंतजार किया। परमहंस जी की कृपा से उनको आत्म साक्षात्कार हुआ। फलस्वरूप नरेंद्र परमहंस जी के शिष्यों में प्रमुख हो गए। संन्यास लेने के बाद इनका नाम vivekanand हुआ। swami vivekananda अपना जीवन अपने गुरुदेव स्वामी ramakrishna परमहंस को समर्पित कर चुके थे। गुरुदेव के शरीर त्याग के दिनों में अपने घर और कुटुंब की नाजुक हालत की परवाह किए बिना, स्वयं के भोजन की परवाह किए बिना गुरु सेवा में सतत हाजिर रहे। गुरुदेव का शरीर अत्यंत रुग्ण हो गया था। कैंसर के कारण गले से थूक, रक्त, काफी आदि निकलता था। इन सब की सफाई में वे खूब ध्यान से करते थे। एक बार किसी ने गुरुदेव की सेवा में घृणा और लापरवाही दिखाई तथा घृणा से नाक भौहें सिकोड़ी। ये देखकर vivekananda को गुस्सा आ गया। उस गुरु भाई को पाठ पढ़ाते हुए और गुरुदेव की प्रत्येक वस्तु के प्रति प्रेम दर्शाते हुए उनके बिस्तर के पास रक्त, कफ आदि से भरी थूकदानी उठाकर पूरी पी गए।
गुरु के प्रति ऐसी अन्य भक्ति और निष्ठा के प्रताप से ही वे अपने गुरु के शरीर और उनके दिव्यतम आदर्शों की उत्तम सेवा कर सके। गुरुदेव को वे समझ सके, स्वयं के अस्तित्व को गुरुदेव के स्वरूप में विलीन कर सके, समग्र विश्व में भारत के अमूल्य आध्यात्मिक खजाने की महक फैला सके। उनके पास इस महान व्यक्तित्व की नींव में थी ऐसी गुरुभक्ति, गुरु सेवा और गुरु के प्रति अन्य निष्ठा। पच्चीस वर्ष की अवस्था में नरेंद्र दत्त ने गेरुआ वस्त्र पहन लिए। तत्पश्चात उन्होंने पैदल ही पूरे भारतवर्ष की यात्रा की। सन 1893 अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में विश्व धर्म परिषद हो रही थी। swami vivekananda जी उसमें भारत के प्रतिनिधि के रूप में पहुंचे। यूरोप अमेरिका के लोग इस समय पराधीन भारतवासियों को बहुत हीन दृष्टि से देखते थे। वहां लोगों ने बहुत प्रयत्न किया कि swami vivekananda को सर्वधर्म परिषद में बोलने का समय ही ना मिले। एक अमेरिकन प्रोफेसर के प्रयास से उन्हें थोड़ा समय मिला, किंतु उनके विचार सुनकर सभी विद्वान चकित हो गए। फिर तो अमेरिका में उनका बहुत स्वागत हुआ। वहां इनके भक्तों का एक बड़ा समुदाय हो गया। तीन वर्ष तक वे अमेरिका रहे और वहां के लोगों को भारतीय तत्व ज्ञान की अद्भुत ज्योति प्रदान करते रहे। अध्यात्म विद्या और भारतीय दर्शन के बिना विश्व अनाथ हो जाएगा। swami vivekananda जी का दृढ़ विश्वास था कि अमेरिका में उन्होंने ramakrishna मिशन की अनेक शाखाएं स्थापित की। अनेक अमेरिकन विद्वानों ने उनका शिष्यत्व ग्रहण किया। वे सदा अपने गरीबों का सेवक कहते थे। भारत के गौरव को देश देशांतर में उज्जवल करने का उन्हें सदा प्रयत्न किया और चार जुलाई सन उन्नीस सौ दो, नाइनटीन टू को उन्होंने देह त्याग किया। महान विभूति swami vivekananda को उनके जन्म दिवस पर श्रद्धांजलि। और आइए उनके जन्म दिवस को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाकर सारे संसार में प्रचारित करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
आओ मिलके दीप जलाओ, दीप जला के अंधियारा मिटाओ। आओ मिलके।